हमारे साथ वसीम जावेद खान जी हैं जो शिवाजी मानखुर्द इस विधान सबाद छेतर से चुनावी मैदान में खड़े हैं उनसे हम बात करेंगे किस तरह का जोश है आप में और आपके कारे करता हूं में जिस तरह के समी करन फिलहाल मैदान में आपको दिखाए दे रहे हैं जिस किसम का जोश था एक एक कांग्रेस के कारेकरता में उसी किसम का जोश उसी पहमाने का जोश हम सब में हमें हमें हमारे कारेकरता हूं में आज की दारीक में आपकी पिता पूरो मंत्री रह चुके हैं, बहुत ही वरिष्ट मंत्री थे कॉंग्रेस में, आप भी कॉंग्रेस से जुड़े हुए थे, आपकी क्या बात हो गई कि आपको इंडिपेंडन लड़ना पड़ रहा है और आप ही के गडबंदन की एक दूसरी पार्टी है जो चाहिए के साथ कि हम कॉंग्रेस और कॉंग्रेस के हाइस लाइस पर लोग चाहते हैं कि हम ये लड़ाई लड़ें क्योंकि कॉंग्रेस लोगों के बार में सोचती है लोगों के लिए लड़ती है इन लोगों के लिए हम जो भी करना पड़े हम करने को तयार हैं तो आज हाँ अभिकास अगाडी का जो घटक दल है समाजबादी पाट अबू आजमी आपके सामने खड़े हैं मान लिजे कोई बड़ा नेता आता है तो क्या वोट के लिए जो मांग करेगा वो अबू आजमी के लिए करेगा कि वसीम खान के लिए हम किसी से उम्मीद नहीं करते हैं कि कोई आके हमारे लिए हमारे लिए हमसे वोट मांगे हमारे लिए वोट मांगे हम हैं गोबंडी हमें मानकुष शिवाजी नगर और यहां का हर कार्य करता हर साथी हमारी तरफ से हमारे लिए वोट मांग रहे हैं क्योंकि हमारा वोट जो व छोड़ नहीं सकते दोस्ति कटेंगे तो बटेंगे बहुत चल रहा है इसे किस तरह से देखते हैं आप आपके साथ जो लोग दिखाए दे रहे हैं एक पर्टिकुलर कम्मिनिटी को लेकर बार-बार कहा जा रहा है कि बटेंगे तो कटेंगे फिर मोदी जी आके कहते हैं कि ए अपनी आखों से देख रहे हैं इतनी सारी तकलीफे हैं तो गवारा नहीं करता हमें पीछे अटने से और वोट कटना बटना बटना बाई कोई भी एलेक्शन में लोग लड़ते हैं तो वोट तो कटता ही है बटता ही है जीतने के बाद कांग्रेस के बड़े नेता कहते हैं कि जिसका जादा सीट आएगी उसका मुख्य मंतरी होना चाहिए इस विधान पर आपका क्या कहते हैं हम तो बहुत छोटे आदमी हैं हमें सिर्फ मांको शिवाजिनेगर से लेना देना है हमारे लोगों की जिंदगी से देना है बाकई में मुख्य मंतरी कोई भी रहे उससे हमें फरक नहीं पड़ता है वो बड़े लोगों का डिसिजन है हम तो सिर्फ हमारे एरिया के लिए काम करते हैं सर अगर उनकी सरकार में आते हैं अगर पावफुल होते हैं तो मस्जिदों पर जो अवैद भूंगे घंटा हो मंदिर का चाहे वो भूंगा हो मस्जिद का अगर किसी को तकलीफ है तो दो साथियों को बैट करके एक मिडिल वे रिकालना पड़ता है ऐसा तो नहीं है कि किसी के कस्टम्स की ओपर आप जिद करें क्योंकि हम सब साथिय हैं यहाँ पर हिंदू हो मुसलमान हो शि साथ में बैट करके सलीशन निकलता है यूनिलाटरल डिसीजन लेना हमारा तरीका नहीं है साथियों के साथ बैट करके डिसीजन लेना यह हमारा तरीका है किरिक सुमया कहते हैं कि महाविकास अगाडी के लोग हैं मतलब जो मुसलिम संगट कुछ एंजियों हैं जो मुसलिम को वोट जिहाद की राजनिती कर रहे हैं वो एक साथ मिलाकर चाहिए क्या आपको भी ऐसा लगता है आप मुसलिफ कैंडिडेट है आपकी आवाम आपके स हमारी सोच सिंपल है साथ में सब के चलना बहुत जरूरी है अगर कोई गलत पहमी है तो बैट के सौफ करना बहुत जरूरी है विजय के साथ सुदध हो जाए भी पी नियुट में for exclusive and insightful videos subscribe to our new channel abpliveb premium